जिसकी वजह से आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे ट्विन एग्जॉस्ट, ठीक है। एंड सीरियसली जब गाड़ी चलती है रोड प्रेजेंस काफ़ी तगड़ी लगती है गाड़ी की। अब की वाला ऑप्शन है वो इसमें से बिल्कुल ही हटा दिया, मतलब आपको की तो मिलेगी कंपनी से, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि गाड़ी को ऑन करने के लिए या गाड़ी को अनलॉक करने के लिए आपके पास की होनी ज़रूरी है। अब आपको डिजिटल की मिलेगी आपके मोबाइल फ़ोन में, जो भी ओनर है गाड़ी का, एंड वो शेयर भी कर सकता है उस की को, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ऐप इंस्टॉल करना है अपने मोबाइल में एंड सिंपली यहाँ पर इस तरह से टैप करना है एंड गाड़ी ऑटोमेटिकली अनलॉक हो जाएगी। तो ये बहुत ही ज़्यादा हेड ऑन फीचर है जो कि इस सेगमेंट में तो नहीं मिलता भाई। बी एम डब्ल्यू की आई सेवन में ज़रूर आता था, वो तो भाई एक करोड़ प्लस की है। तो ये नॉर्मल मोड में एंड ये देख सकते हो इको मोड पे भाई पूरी थीम चेंज हो जाती है, काफ़ी बढ़िया लगती है ब्लू लाइट्स के साथ में। एंड अगर डालते हैं इसको स्पोर्ट्स मोड में तो देख रहे हो भाई बीस्ट, मतलब आप खुद इमेजिन करो आप गाड़ी को चला रहे हो स्पोर्ट्स मोड में एंड these red lights कितनी ज़्यादा बढ़िया लगती है seriously. So what's up guys, welcome back in a new video and today we have all new Alcazar and this is the facelift जो कि अभी recently launch किया है hyundai ने। एंड यहाँ पर आपको completely new looks देखने को मिलेंगे एंड काफ़ी ज़्यादा अच्छे फीचर्स भी इंट्रोड्यूस किए हैं यहाँ पर, जो कि हम देखने वाले हैं इस वीडियो में। एंड सीरियसली गाइस काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग फीचर्स हैं। सबसे पहले तो देख लेते हैं D R Ls, L E D D R Ls आ जाती है अब यहाँ पर भी, जैसे कि क्रेटा में आती है उस तरह से, तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगती है। एंड यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इस तरह से रेडार, क्योंकि यहाँ पर आता है ADAS level two and this is the front look of this Alcazar. Comment करके बताना कैसी लग रही है आपको ये गाड़ी। एंड साइड से अगर बात करें तो साइड लुक थोड़ी सी आपको सिमिलर लगेगी except alloy wheels and roof rails. Roof rail यहाँ पर आपको कम्प्लीटली न्यू देखने को मिलेगी and these are the massive eighteen inches alloy wheels. ये वाला डिज़ाइन भी आपको यहाँ पर नया देखने को मिलेगा इन this facelift. Front और रेयर में आ जाते हैं डिस्क ब्रेक्स, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया। एंड रेयर से अगर बात करें तो रेयर भी आपको काफ़ी बढ़िया यहाँ पर देखने को मिलेगा, बिल्कुल फ्रेश न्यू टेल लाइट्स के साथ में। These are the signature tail lights, Alcazar की बैजिंग आ जाती है यहाँ पर। This is a signature top end variant in petrol turbo, जिसकी वजह से आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे ट्विन एग्जॉस्ट, ठीक है। एंड सीरियसली जब गाड़ी चलती है रोड प्रेजेंस काफ़ी तगड़ी लगती है गाड़ी की, अब स्पेशली इन टेल लाइट्स की वजह से, ठीक है। यहाँ पर इस तरह से वाइपर, डिफॉगर वगैरह मिल जाते हैं। एंड एक और चीज़ यहाँ पर न्यू ऐड की है which is this spoiler, ठीक है, ग्लॉसी ब्लैक में काफ़ी बढ़िया लगता है। एंड चाबी की अगर बात करें तो इस तरह से आ जाती है key lock unlock to start the car and to open the boot, ठीक है। एक बार इसका बूट ओपन करके देख लेते हैं।
एंड गाइस अगर बूट स्पेस की बात करें तो यहाँ पर मैसिव बूट स्पेस मिल जाता है। एंड इस तरह से अगर आप सीट्स को अनफोल्ड कर लेते हैं तो मैसिव बूट स्पेस बन जाता है, बट अगर आप इनको अनफोल्ड करते हैं तो इतना आपको बूट स्पेस देखने को मिलेगा। इजीली आप अपने एक दो बैग यहाँ पर रख सकते हो। एंड गाइस सीरियसली पीछे भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्पेस मिल जाता है यहाँ पर। And these seats are really comfortable, जो कि अभी मैं आपको दिखाऊंगा। तो अब चेक कर लेते हैं गाड़ी का इंटीरियर कि इंटीरियर में आपको क्या क्या फीचर्स देखने को मिल जाएंगे in this Alcazar. So guys right now I am in B M Hyundai Dehradun. If you have any query regarding any of Hyundai car you can contact to showroom. Details आपको स्क्रीन पर दिख रही होंगी एंड काफ़ी अच्छी आपको यहाँ पर सर्विस देखने को मिलेगी। सो गाइस अब चेक करते हैं इस गाड़ी का इंटीरियर, क्योंकि इंटीरियर में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे चेंजेस किए हैं hyundai ने इसमें। एंड सबसे पहले तो भाई इसका जो की वाला ऑप्शन है वो इसमें से बिल्कुल ही हटा दिया। मतलब आपको की तो मिलेगी कंपनी से, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि गाड़ी को ऑन करने के लिए या गाड़ी को अनलॉक करने के लिए आपके पास की होनी ज़रूरी है। अब आपको डिजिटल की मिलेगी आपके मोबाइल फ़ोन में, जो भी ओनर है गाड़ी का, एंड वो शेयर भी कर सकता है उस की को, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ऐप इंस्टॉल करना है अपने मोबाइल में एंड सिंपली यहाँ पर इस तरह से टैप करना है एंड गाड़ी ऑटोमेटिकली अनलॉक हो जाएगी। तो ये बहुत ही ज़्यादा हेड ऑन फीचर है जो कि इस सेगमेंट में तो नहीं मिलता भाई। बी एम डब्ल्यू की आई सेवन में ज़रूर आता था, वो तो भाई एक करोड़ प्लस की है, पर ये चीज़ काफ़ी सही लगी कि इस गाड़ी में आपको ये फीचर देखने को मिलेगा और ये बहुत ही ज़्यादा कन्वीनियंट फीचर है सीरियसली। तो अब चलते हैं इंटीरियर में एंड let's see कि इंटीरियर में क्या कुछ देखने को मिलता है in this Alcazar. So guys you can see seats automatically पीछे चले जाती है, ड्राइवर सीट जो है, and it gives you welcome feature, जिससे कि ड्राइवर ईजीली अंदर चला जाए गाड़ी के, एंड कन्वीनियंट फीचर है ऑब्वियसली। एंड यहाँ पर मेमोरी सीट्स आती है, फिर ये ऑटोमेटिकली आपकी पोजीशन भी ले लेगा। दो मेमोरी सीट्स आती है, मीन्स दो बंदों के एडजस्टमेंट से आप इसको सेट कर सकते हो uh, जिस हिसाब से आपको सेट करनी है। एंड डोर पैनल की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको मिलता है black and brown dual colour combination के साथ में door panel and interior also. And यहाँ पर ये पूरा लेदर मिल जाता है, लेदर फिनिशिंग, पावर विंडोज आ जाती है इस तरह से, you can see memory seats वगैरह। एंड बोस का आ जाता है यहाँ पर साउंड सिस्टम, ठीक है, छः स्पीकर्स का यहाँ पर मिलता है साउंड सिस्टम, काफ़ी बढ़िया साउंड क्वालिटी। अभी चेक करेंगे तो इंटीरियर में आ जाओ। सो गाइस डोर क्लोज कर लिया है and you can see seats अपने अकॉर्डिंगली एडजस्ट हो गई है, क्योंकि दो मेमोरी सीट्स के ऑप्शन आते हैं यहाँ पर, तो ये काफ़ी बढ़िया फीचर होता है मेमोरी सीट्स का। चाबी रखते हैं यहाँ पर एंड पुश स्टार्ट बटन आ जाता है यहाँ पर, तो एक बार गाड़ी को कर लेता हूँ ऑन। यहाँ पर आता है इस तरह से पुश स्टार्ट बटन एंड इस तरह से यहाँ पर आ जाता है fully digital instrumental cluster and यहाँ पर बिग साइज का इंफोटेनमेंट सिस्टम। एंड ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, जैसे क्रेटा में आता है सेम उसी तरह से, काफ़ी अच्छा लगता है, क्लासी लगता है देखने में, देख सकते हो। एंड तीन मोड्स आते हैं यहाँ पर, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर थीम भी चेंज हो जाती है। अभी वाइट हो रखी है, ब्लू हो जाती है एंड रेड हो जाती है।
स्पोर्ट्स वगैरह में अगर आप इसको डालोगे डायनामिक मोड भी आता है I think. And इस तरह से आ जाता है इसमें स्टीयरिंग व्हील। एंड यहाँ पर जो एक डिफ्रेंशिएट किया है इन्होंने क्रेटा से, वो यहाँ पर कर दिया कि पियानो ब्लैक यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। पहले ही आता था इस तरह से सिल्वर साटन फिनिशिंग में क्रेटा में, अब भी आता है जो क्रेटा में, लेकिन Alcazar में आपको इस तरह से मिलेगा पियानो ब्लैक में। तो आप डिफ्रेंशिएट करवा सकते हो लोगों को कि भाई आप Alcazar चला रहे हो, not Creta, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो लेन असिस्ट वगैरह आ जाता है, क्योंकि यहाँ पर आता है एडास लेवल टू, सारे एडास के फीचर्स आ जाते हैं। यहाँ पर स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स आ जाते हैं for infotainment system. Paddle shifter से देख सकते हो, since it's a D C T transmission काफ़ी बढ़िया, parking, reverse, neutral, drive and sports mode is also there. तो ये चीज़ मतलब Hyundai में ये चीज़ रहती है कि जो प्रीमियमनेस है वो आपको नेक्स्ट लेवल मिलती है इनकी गाड़ियों में। एंड अगर बात करें यहाँ पर इंफोटेनमेंट सिस्टम की, तो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ मिल जाता है infotainment system, you can see. Creta में आता है सेम उसी तरह से, नेविगेशन वगैरह आ जाता है, मैप, ठीक है, इस तरह से ब्लू लिंक आ जाता है यहाँ पर, media, radio, Jio Saavn, valet mode भी आता है। वैलेट मोड का आपको फीचर बता दूँ, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया। मतलब Hyundai में भाई इन्होंने इतने तगड़े फीचर्स दे दिए। एक तो डिजिटल की, जैसा मैंने आपको बताया, फ़ोन से आप अपनी गाड़ी को ऑपरेट कर सकते हो, इवन स्टार्ट कर स्टार्ट भी कर सकते हो। एंड एक यहाँ पर वैलेट मोड आता है, इसमें क्या रहता है, अब अगर आप इसको अपने अकॉर्डिंगली वो कर लेते हो सेट, तो ये क्या होगा, जैसे कि आपने देखा होगा होटल्स वगैरह में जाते हैं तो वैलेट को हम दे देते हैं अपनी गाड़ी, वैले को, ठीक है, तो वो अपनी गाड़ी को एक्सेस ना कर पाए फुल पूरी तरह से, तो ये वाला जो पोर्शन है ये आपका हो जाता है बिल्कुल ही लॉक, ठीक है। तो वो यहाँ पर कोई भी छेड़ छेड़खानी नहीं कर सकता, कोई भी चेंजेस वगैरह नहीं कर सकता, मतलब इसका एक्सेस उसके पास नहीं रहेगा, ठीक है। तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। एंड फीचर्स आप देख ही सकते हो कितने ज़बरदस्त यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। फ्लोटिंग एसी वेंट्स आ जाती है, काफ़ी बढ़िया। यहाँ पर फ़ोन रखने के लिए स्टोरेज आ जाता है। And these are the A C vents. Creta में आती है सेम पियानो ब्लैक में, काफ़ी बढ़िया लग रही है। एंड ब्राउन कलर के साथ में तो इंटीरियर काफ़ी बढ़िया लग रहा है। एंड ऊपर देख सकते हो यहाँ पर आ जाता है इस तरह auto dimming, I R V M, S O S, road side assistance and blue link वगैरह यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। एंड ऊपर देख सकते हो गाइस, बिग साइज की आ जाती है यहाँ पर पैनोरामिक सनरूफ, उसको भी ओपन करके दिखाऊंगा। सन ग्लास होल्डर आ जाता है, तो उसको कर लेते हैं एक बार ओपन। एंड let's see कि कितनी बड़ी यहाँ पर आपको सनरूफ देखने को मिलेगी इन this Alcazar. ये पूरा इसका जो शेड है पीछे तक हो, हो चुका है ओपन। एंड यहाँ पर देख सकते हो वन टच में हो जाती है sunroof open. And this is huge, easily एक नहीं दो दो बंदे इसमें आराम से निकल सकते हैं। तो ये चीज़ काफ़ी सही है कि सनरूफ ह्यूज मिल जाती है एंड वन टच से ही हो जाती है क्लोज, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पर, these are the A C controls, ठीक है, टच बटन्स के साथ में आते हैं भाई, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। लेकिन ऑल्दो जो इन्होंने ये दिया है वॉल्यूम बटन वगैरह, ये मैनुअली एडजस्टमेंट के लिए दिया है, ठीक है। And but these are the touch buttons and काफ़ी प्रीमियम लगते हैं, fit and finish next level है। यहाँ पर नीचे देख सकते हो these are the This is a C type charging port, twelve volt का पावर सॉकेट आ जाता है, यू एस बी पोर्ट आ जाता है एंड यहाँ पर आ जाता है इस तरह से अपना वायरलेस चार्जिंग के लिए ऑप्शन, ठीक है। एंड पीछे भी इसमें वायरलेस चार्जिंग का ऑप्शन आता है, वो भी दिखाऊंगा। मतलब बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग कार है सीरियसली, ठीक है। अभी एक एक करके सारी चीज़ें बात करते हैं। ये यहाँ पर आ जाता है D C T transmission and front two seats are ventilated and पीछे की जो दोनों सीट्स है ना ये भी वेंटिलेटेड मिल जाती है। तो प्रॉपर एक जो बोलते हैं ना कि कंफर्ट वाइज बहुत ही तगड़ी गाड़ी है, सारे फीचर्स मिलते हैं। एंड यहाँ पर इस तरह से एक पार्किंग मोड मिलता है, इसको अगर आप प्रेस करते हो तो पूरा यहाँ से आपको कैमरा वगैरह दिख जाएगा। थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा आता है, यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। So you can check out guys, quality कितनी ज़्यादा बढ़िया है यहाँ पर कैमरा की, देख सकते हो उस तरह से। एंड डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पर एंगल्स वगैरह से भी इसको देख सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ काफ़ी सही है। एंड कैमरा क्वालिटी कैसी लगी आपको कमेंट करके ज़रूर बताना, ठीक है। तो ये तो था इंफोटेनमेंट से रिलेटेड सारे फीचर्स वगैरह। एंड यहाँ पर आ जाता है इस तरह से cool glove box, decent size है। एंड गाइस यहाँ पर आता है इस तरह से एक बटन, you can see, ये आता है फॉर डिफरेंट मोड्स, ठीक है। अभी अगर मैं इसको प्रेस करता हूँ तो यहाँ पर ड्राइव मोड लगा हुआ है, अब लग चुका है ट्रैक्शन। तो अगर मुझे ट्रैक्शन चाहिए तो यहाँ पर तीन मोड्स आते हैं, you can see snow, mud and sand. And अगर मैं इसमें स्नो पे सिलेक्ट कर देता हूँ तो you can easily drive on snow, mud, sand. तो ये काफ़ी ज़्यादा यूजफुल फीचर्स है। एंड यहाँ पर एक ड्राइव मोड आता है जिसमें कि आपको normal, eco and sports mode मिल जाएगा। तो अभी गाड़ी डली हुई है नॉर्मल मोड में एंड ये देख सकते हो इको मोड पे भाई पूरी थीम चेंज हो जाती है, काफ़ी बढ़िया लगती है ब्लू लाइट्स के साथ में। एंड अगर डालते हैं इसको स्पोर्ट्स मोड में तो देख रहे हो भाई बीस्ट, मतलब आप खुद इमेजिन करो आप गाड़ी को चला रहे हो स्पोर्ट्स मोड में एंड these red lights कितनी ज़्यादा बढ़िया लगती है सीरियसली, ठीक है। तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया लगती है। एंड जो इसकी थीम है ना स्पेशली वो मुझे काफ़ी बढ़िया लगी। ये देख सकते हो सैंड, एक second, sports mode, eco, sports, eco, normal, तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। एंड हेड्स ऑफ है भाई मेरी तरफ से तो hyundai को, बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। Guys if we talk about mileage कितना देती है गाड़ी, ठीक है, तो यहाँ पर आपको पेट्रोल में डीसीटी ट्रांसमिशन के साथ में आराम से सोलह सत्रह की माइलेज मिल जाएगी हाईवे पे, एंड सिटी में आराम से तेरह चौदह की माइलेज गाड़ी दे देती है, ठीक है। एंड यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट आपको सेफ्टी फीचर्स मिल ही जाते हैं। जैसे कि मैंने बताया अगर टोटल सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर आपको seventy plus advance safety features मिलते हैं। तो सेफ्टी भाई नेक्स्ट लेवल है, कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। छः एयरबैग्स मिल जाते हैं गाड़ी में, ठीक है। एंड गाइस यहाँ पर आपको मिल जाता है steering adjustment, tilt as well as telescopic, तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है।
So guys let's check out the space in rear, कि रेयर में आपको कैसा स्पेस वगैरह मिल जाएगा in this Alcazar. And rear में जो कंफर्ट है उसके लिए गाड़ी बड़ी फेमस हुई है जब से ये इन्होंने लॉन्च किया है facelift. एक तो आपको यहाँ पर मिल जाता है थाई सपोर्ट, देख रहे हो, एक्सटेंडेबल मिल जाता है थाई सपोर्ट इस तरह से, ठीक है। तो उसको आप थोड़ा सा आगे एडजस्ट कर सकते हो, जिसकी वजह से आपको थाई सपोर्ट काफ़ी बढ़िया मिल जाएगा। एंड लॉन्ग डिस्टेंस वगैरह अगर आपको ट्रैवल करना है गाड़ी से तो काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबली ट्रैवल कर सकते हो, ठीक है। एक और चीज़ आपको यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिलेगी कि यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर दो बटन्स मिल जाते हैं। This is to adjust the seat, ठीक है, आगे की तरफ, and this is for this back support. इसको आप आगे पीछे कर सकते हो बटन सी। तो जितना आपको स्पेस चाहिए, मान लो मेरा ड्राइवर गाड़ी चला रहा है, यहाँ पर कोई नहीं बैठा है एंड मुझे स्पेस चाहिए तो अपने अकॉर्डिंगली गाड़ी को एडजस्ट कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये भी काफ़ी बढ़िया फीचर है, ठीक है। एंड काफ़ी अच्छा यहाँ पर लेग रूम मिल जाता है। और एक और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी इस तरह से ये ट्रे, यहाँ पर आप अपना कुछ भी सामान वगैरह रख सकते हो, ठीक है। एंड एक यहाँ पर मिल जाता है इस तरह से दस कप होल्डर, ठीक है। यहाँ पर पेन के लिए अपना पेन वगैरह या फ़ोन वगैरह रखना है जो अभी आपको, एंड मैक्सिमम वेट आप इसमें साढ़े तीन किलो का रख सकते हो, तो ये चीज़ भी काफ़ी सही है। एंड हेडरूम वगैरह की अगर बात करें तो मेरी हाइट है five seven, you can see काफ़ी अच्छा मिल जाता है यहाँ पर हेडरूम। ईजिली छः फीट का बंदा बड़े आराम से बैठ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। कर्टेन्स आ जाते हैं इस तरह से, ठीक है, इनबिल्ट, तो ये भी काफ़ी बढ़िया चीज़ है। यहाँ पर इस तरह से आर्मरेस्ट आ जाते हैं, ठीक है, इंडिविजुअल सीट्स के लिए अलग अलग यहाँ पर आर्मरेस्ट है। बीच में रो आती है जिससे कि आप पीछे जा सकते हो, ठीक है, since this is a six seater variant. अब मैं आपको जाके दिखाता हूँ पीछे, क्योंकि काफ़ी लोग बोलते हैं कि भाई सिक्स सीटर या सेवन सीटर गाड़ी तो बोल देते हैं लेकिन स्पेस पीछे बिल्कुल नहीं होता। तो let's see कि मेरी हाइट है फाइव सेवन और मैं कितने कंफर्टेबली पीछे बैठ सकता हूँ। सो गाइस आगे की सीट्स मैंने काफ़ी पीछे एडजस्ट कर ली है एंड यहाँ पर अब भी मुझे स्टिल इतना लेग रूम यहाँ पर बच रहा है। अब मैं जाता हूँ पीछे, पीछे की सीट्स को कर लेते हैं अनफोल्ड, ठीक है। तो पीछे की सीट्स हो चुकी है अनफोल्ड एंड अब देखते हैं कि यार पीछे कितना स्पेस मिलता है। So guys my height is five seven and मेरे हिसाब से मैं इस गाड़ी में आराम से सौ डेढ़ सौ किलोमीटर बड़े इजीली ट्रैवल कर सकता हूँ। मतलब काफ़ी सही स्पेस मिला है। मतलब ये वाला जो घुटना है ये तो आगे इधर की तरफ निकल चुका है, लेकिन जो ये वाला घुटना है ना इसमें अभी भी सीट्स टच नहीं कर रही है, थोड़ा सा स्पेस बाकी है, ठीक है। तो बड़े इजीली आप इसमें ट्रैवल कर सकते हो। एंड I think इसका जो बैक सपोर्ट है, रिक्लाइन एंगल है, ये थोड़ा और अगर पीछे एडजस्ट हो जाता तो काफ़ी सही रहता, अदरवाइज ऐसे भी ठीक है। एंड यहाँ पर आ जाता है इस तरह से एडजस्टेबल हेडरेस्ट, तो ये भी काफ़ी सही हो जाता है। और चीज़ काफ़ी अच्छी है कि यहाँ पर आपको ए सी वेंट मिल जाता है इस तरह से, सी टाइप चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है एंड यहाँ पर आ जाता है इस तरह से कप होल्डर, ठीक है। तो पीछे भी पूरा पैसेंजर्स का ध्यान रखा गया है भाई दोनों तरफ। एंड यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंगली जो एयर ब्लोअर है उसको एडजस्ट कर सकते हो, स्पीड, फैन स्पीड, तो ये चीज़ भी काफ़ी सही है। तो इसी वजह से आप बोल सकते हो कि भाई गाड़ी फीचर लोडेड है। एंड गाइस पीछे भी आपको यहाँ पर वायरलेस चार्जिंग मिल जाती है, तो ये चीज़ भी काफ़ी सही है। एंड दो मिल जाते हैं C type charging port, and पीछे भी आपको मिल जाता है सी टाइप चार्जिंग पोर्ट। तो पोर्ट्स इतने ज़्यादा दे दिए कि अगर मतलब बंदे इसमें अगर छः बंदे भी ट्रैवल कर रहे हैं ना, तो छः के छः अपना फ़ोन ईजीली अपनी केबल से चार्ज कर सकते हैं। एंड यहाँ पर तो वायरलेसली भी बंदा चार्ज कर सकता है अपना फ़ोन। तो ये होते हैं भाई फीचर्स, एंड ये ही काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल भी आते हैं स्पेशली लॉन्ग ट्रिप्स पे। ए सी वेंट्स वगैरह इस तरह से आ जाती है। एयर प्योरीफायर इसमें नहीं है, I think वहाँ पर ए क्यू आई वगैरह मिलता है इनबिल्ट, पहले यहाँ पर आता था एयर प्योरीफायर। तो ये था भाई ऑल अबाउट this Alcazar. कैसी लगी आपको ये गाड़ी कमेंट करके बताना गाइज। वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट लाइक कर देना एंड कमेंट कर देना। So guys so guys this so guys this is all about this Alcazar. कैसी लगी आपको गाड़ी कमेंट करके बताना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।